Hello Friends, इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप VBA के त्रूइ शॉटिंग कैसे कर सकते हैं कि बेसिकली शॉर्टिंग होती क्या है शॉर्टिंग नहीं मतलब में आपको इसमें पहले फिल्टर करके बताऊंगा फेले फिल्टर का आपको पता चल जाए तो फिल्टर के बारे में आपको बताना चाहता हूं इस टॉटरियल में शॉर्टिंग का में आपको दूसरे इस तियुक्त इस तरह से शॉड करना है इस तरी के से करते हैं जैने का किन नहीं तो मैं जैन को से लेक्ट करोंगा इस तरीके से जैन का डिटा जागा मेरे पास और घर मुझे क्या करना है तो मद नोब साभी आपका डेटा कहीं पर ब्रेकेज बोड में नहीं और उन्हें है तो आप सिंपल इंटा पर इंटा पर इसलिक कर सकते हैं तो आपको विप्र आंग बतां को किस तरह के से करेए है तो आपको क्या करना है यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए विए कोड पर क्लिक कर दिजे अगर ॥ा ओई तरह से प्लिक कर दिए, एक आपका module तब भी नहीं देख रहे है तो insert में जाकर आप module पे क्लिक कर देगे इस तरह से module आ जाता है यह module और वन करके आ गया तो इस module का नाम में चेंज भी कर सकता हूं इसका नाम में test लिख सकता हूं और जब भी हम की भी मतलब coding करते हैं तो हम sub routine के के थ्रू करते हैं वैसे function भी होते हैं अलग लग चीज भी होती है लेकिन basically हम subroutine के थ्रू करते हैं तो इसके लिए मैं सब लिखना है यहां पर यहां पर कुछ भी नाम दे सकते हैं मैं लिख देता हूं filter test यहां पर करना एंटर कीजेगा तो अपने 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 लिखावा जाएगा तो इसमें मैं आपको पहले रेंज सेलेक्ट मतलब रेंज के लिए आप इस तरह से देखीजिएगा आप 448 है वैसे डाइनमिक भी आप इसे कर सकते हैं तो मैं आपको इसको दूसरे टुटोर है मताऊंगे आप डाइनमिक रेंज कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं पिसमें मतलब मैं मैं जाली मैं आप एक एल्वा छुक टैपibo देने वाला हूं के किसे एलय आर च्ग कर सकते हैं व्ल प्रवि डैक्ट दिलेवन करोंगा तो यहां पर मैं लिखता ऊड supra Camp चिक कर दो हो में नियुक लिखें पा लम in a1 कि ए डबल फूर इट तक की रेज को स्विल्ट कर देता हूं कि क्या कि इसके बाद आपको टॉट लगाना है इस को खैसी तरह से उसे छोन आप स्सक्राइब का आपको यह पे आँ अटो फिल्टर लिखना है और रेकर आपको अटीर यहां पिनिखाव आत्य की प्रेस कर दिने तो आप यह जो है आप को शॡ्स बई देना च्प्या हरह sitä जेएंगा कि अज़िगुा University में एक है मैं को जैन्मरी से फिल्ट्र लगाने मीलजज जैन्मरी फेड्री मितलब मैं को फस्ट वाले फिल्ड्स मुझे फिल्ट्र लगाने में इसे कल्दू संच जिर्टर लगाना होता थी मैं दो लिक तChatन चार इस तरब उनक्राइस सकता दब यहां तो आप देख लिए यहां पर हो Criteria one लिखना है क्राइटेरिया इस तरह से आप Criteria two अगर आपके multiple filter है तो Criteria two इस तरह से लगा सकते हैं फिर इस तरह से इसको लगाने के बाद यहां पर मैं जो यहां पर होगा उसी को लिखना पड़ेगा पूर जैसे जैन है तो मैं Gen करके, यह मेरा filter लगा है, तो कि हम ऐसे रन कराने कलें, Alt F8 से Step by Step करूँगा, देखिए, Gen का लगा है, अगर मुझे यहां पर FAB का लगाना है, FAB लिख दूँगा, देखिए FAB का लगा, December का लगाना है, इस तरह के से दिसमर करणके इस तरह के से आप malructures पड़े से हृचा जब भागा सकते हैं मैं इसको एठा के तो ही सब्सक्राइब। से लगाता ही कि अबार आपको ध्टीगा Chicago कि जिस तरह से याँ पे लिखा होगा से निशुचा निचा कर देगा अगर यहां तो इस तरीके से आप फिल्टर लगा सकते हैं इसमें कोई मतलब बहुत इजी तरीके से इस तरह से आप को चोटे-चोटे के चोटे-चोटे के कोड़ बताता रहूंगा अपने इस चैनल में तो आप इसको सबस्क्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और मैं इसी तरह की और भी मतलब छोटे-चोटे कोड़ करके डालूंगा एक साथ मतलब अगर कोई VBA स्टार्टिंग फेज में होता है तो इक दम से बड़े को समझ में नहीं आता है चोटे-चोटे कोड़ की वज़े से क्या होता है कि और छोटे-चोटे एक्जामपल को इस तरह के मतलब को लिखके उन पर अपलाई कर सकता है और फिर जब आपको छोटे-चोटे चीज़े आते तो बड़ी कोड़िंग भी कर सकता है I hope आपको अच्छा लगा होगा thank you for watching have a nice day